बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। आप सब लोगों को एडवांस ईद बहुत बहुत मुबारक। शवाल का चांद नज़र आ गया तो यकीनन सब लोग चांद रात मना रहे होंगे, लेकिन दो साल पहले आज ही की रात बहुत से लोगों पर भारी गुजरी थी। उसकी डिटेल में नहीं जाता because बहुत डिप्रेसिव सा टॉपिक हो जाता है, लेकिन 9 अप्रैल की रात क्या हुआ उसके ऊपर बातें भी बहुत सारी हो गई, लेकिन प्रैक्टिकल अब क्या करना है तो 9 अप्रैल और 10 अप्रैल के लिए Imran Khan की अलग अलग कॉल्स हैं। यानी चांद रात पर Imran Khan ने अपने लोगों से, अपने कारकुनान से, PTI के लोगों से कहा कि वो बाहर निकलें, और 10 अप्रैल के लिए कॉल ये है कि असीरान के घर जाकर ईद मनाई जाए। ये पार्टी के लेवल पर डायरेक्शन है कि पार्टी के जितने रहनुमा हैं वो आ, कैदी आ, जो लोग हुए इस सारे आ, अमल के दौरान उनके लवाहिकीन के साथ ईद मनाएं। तो Imran Khan ने अपना इक़्तिदार ख़त्म होने से पहले जो आखिरी ख़िताब किया था, आखिरी बिल्कुल लास्ट जो एड्रेस था उनका नेशन से, उसमें उन्होंने दो तीन बहुत अहम बातें की थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि तारीख़ कभी भी किसी को माफ़ नहीं करती, कौन क्या रोल प्ले कर रहा है तारीख़ में हमेशा ये चीज़ें सामने आ जाती हैं, इसलिए ज़िंदा कौम हमेशा अपने हकूक़ के लिए खड़ी होती है और आपको भी खड़े होना होगा। ये उनका आखिरी खिताब था जिसमें उन्होंने ग़ुलामी नामंजूर का नारा भी लगाया था कि हम ग़ुलामी किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। तो आज पूरे पाकिस्तान को जो कॉल दी गई है, साढ़े नौ बजे का वक्त है, जब मैं व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उससे थोड़ा सा पहले, बिकॉज़ मुझे निकलना है, सफ़र करना है लंबा अपने पेरेंट्स से मिलने के लिए, तो इसके ऊपर मैं दूसरा व्लॉग करूँगा कि कैसा मोमेंटम रहा, क्या माहौल रहा। लेकिन लोग अभी भी ये सोच रहे हैं या पूछ रहे हैं कि क्या आज भी मिलेनियम मॉल कराची में वैसा माहौल होगा जैसा 9 अप्रैल की रात था, जो कौमी तराना लोगों ने मिल के पढ़ा था और वहाँ से एक्चुअल गेम वहाँ से उठी थी। 9 अप्रैल की रात जब एक थ्रू आउट नेशन वाइड एक मैसेज गया था तो वो वहाँ से गया था। खैर, ये इसके बारे में कुछ देर में पता चल जाएगा। इस्लामाबाद में भी कॉल दी गई है। अभी शेर अफजल मरवत का मैं ट्वीट पढ़ रहा था, उन्होंने बताया कि इस्लामाबाद रावलपिंडी की जो तंजीम है उन्होंने एफ नाइन पार्क के बाहर इकट्ठे होने की कॉल दे रखी है। तो लोग पहुँचेंगे या नहीं पहुँचेंगे इसके बारे में विजुअल्स जो हैं वो कुछ देर में अपडेट हो जाएंगे। लेकिन असल एक और चीज़ भी है कि असीरान जो हैं, यानी कैदी जो लोग हैं, उनके अहले खाना के लिए बड़ा एक भारी वक्त है, बड़ी भारी रात है ये, इसलिए क्योंकि एडवोकेट शाहिद सलमान को आपने देखा होगा अक्सर, बड़े खुदाई खिदमतगार किस्म के आदमी हैं, कानूनी मामलात में बढ़ चढ़ के मदद करते हैं और बड़े बेज़रर से और आ, लोगों के काम आने वाला शख्स है। तो उन्होंने एक ट्वीट किया और साथ में एक चंद सेकंड की वीडियो लगाई जिसको देख के सही सही मानों में बंदा दुखी हो जाए। वो वीडियो के विजुअल्स चंद सेकंड के हैं, लेकिन हैं ऐसे। वो ये लिखते हैं कि इन दस माह में हम कभी असीरान की फैमिलीज़ के सामने मायूस नहीं हुए थे। आज सैंतीस असीरान की फैमिलीज़ इस उम्मीद से अदालत आई कि शायद आज उनके प्यारों को इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत से बाकी लोगों की तरह ज़मानत मिल जाए और वो ईद की खुशियाँ अपने प्यारों के साथ मना सकें। लेकिन सारा दिन इंतज़ार कराने के बाद चार बजे के करीब वकला को बताया गया कि तमाम केसेस में सत्रह अप्रैल की तारीख दे दी गई है, जिस पर वहाँ पर मौजूद जितने भी लोग थे वो बड़े मायूस हुए। और असीरान के बच्चे अपने वालिद की रिहाई के लिए वो बता रहे हैं कि जजेस के सामने रोते रहे हैं, मतलब रिक्वेस्ट करते रहे हैं, उनको कहते रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं कि उनकी बात नहीं बनी। वो लिखते हैं कि कई माएँ अदालत में सूरह यासीन की तलावत करती रहीं कि पुर उम्मीद थी ना कि शायद उनके बच्चों को आज इंसाफ मिल जाएगा और वो रिहाई पा सकेंगे। लेकिन सारे के सारे लोग बड़े बोझल दिल के साथ और बड़े बोझल कदमों के साथ वापस लौट रहे थे और इस विजुअल को कल उन्होंने अक्स बंद करके ट्वीट किया। तो मैंने सोचा कि ये विजुअल आपके सामने भी रखूँगा और थोड़ा सा उन फैमिलीज़ का दुख जो है वो हम अपने इस प्लेटफॉर्म से भी शेयर करेंगे कि इस मुश्किल की घड़ी में आ, हम भी उनके साथ हैं, उनका ये दुख, उनका ये दर्द समझ सकते हैं। उन्होंने अपने ट्वीट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर की जो क़यादत है उनसे गुजारिश की कि ईद के दिन अपना कुछ वक्त उन फैमिलीज़ के साथ लाजमी गुजारें। अल्लाह ताला सब पर अपना रहम फरमाए, अल्लाह करे कि जल्द इनकी बाज़ियाबी हो, रिहाई हो। आज अली अमीन गंडापुर को हमने देखा कि वो भी पहुँचे ऐसे ही फैमिलीज़ के साथ अपना वक्त गुजारने के लिए। Imran Khan की ख़ास डायरेक्शंस हैं, ना सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत को बल्कि PTI की ओवरऑल लीडरशिप को कि जहाँ जहाँ पर उनको ये दस्तयाब फैमिलीज़ हैं वो उनके साथ ईद के दिन वक्त ज़रूर गुजारें। आज Imran Khan की बहनों ने भी इफ्तार का ख़ास एहतमाम किया था इन अहल खाना के साथ और उनके साथ काफ़ी वक्त गुजारा, उसकी भी इमेजेस हमने देखी। तो ईद तो बेसिकली नाम ही है, अपनी खुशियों से ज़्यादा दूसरों की खुशियों के लिए जीना या दूसरों के खुशियों के जज्बे का ख्याल करना। तो इसी एक खूबसूरत जज्बे के तहत मैंने भी एक वीलॉग रिकॉर्ड किया अलग से दूसरों की खुशियों को मद्देनज़र रखते हुए, तो वो दूसरे चैनल पर मैंने अपलोड किया। बहुत ही खूबसूरत विजुअल्स हैं उसमें, आप लोग जाके ज़रूर देखिएगा। आई बटन पे भी मिल जाएगा लिंक और पिन कमेंट में भी उसका लिंक मैं डाल दूँगा। खैर आगे बढ़ते हैं। अब कल ईद है और Imran Khan से Bushra Bibi की मुलाकात अभी तक नहीं हो सकी। अदालत ने हुक्म दिया था कि ईद से पहले पहले उनकी मुलाकात कराई जाए। अब चंद ही घंटे बाकी रह गए हैं, लेकिन एट द मोमेंट जब मैं बात कर रहा हूँ तो ऐसी कोई अपडेट नहीं है। और बल्कि इससे बड़ी अपडेट ये है कि मतलब किस किस्म के केसेस में उनको डाला गया है जेल में, आप आपको पता है। मैं चले Imran Khan तो एक सियासी शख्सियत है ना, Bushra Bibi को जिन केसेस में डाला गया वो भी आपके सामने है। निकाह का केस, अब पिछली जब पेशी हुई उसके ऊपर मुखालिफ वकील जो है वो आए ही नहीं, मतलब PTI के वकला या Imran Khan के वकला या Bushra Bibi के वकला जो है वो मौजूद थे कि ये सज़ा कलअदम करार दी जाए। जज साहब सुनने के लिए बैठे हैं लेकिन खावर मानेका का वकील ही पेश नहीं हुआ। जज साहब ने तारीख दे दी, आज फिर तारीख दी, आज फिर सारे वकला पेश हुए।
Busra Bibi के, Imran Khan के, लेकिन खावर मानेका के वकील फिर पेश नहीं हुए। तो आज फिर अदालत ने जो फ़ैसला लिखवाया है उसमें उन्होंने कहा है कि अगर पंद्रह अप्रैल तक की मैं मोहलत दे रहा हूँ, अगर पंद्रह अप्रैल को खावर मानेका के वकील पेश ना हुए तो मैं इसका फ़ैसला कर दूँगा। अगर वो नहीं भी पेश होते या पेश हो भी जाते हैं तब भी इसका जो फ़ैसला है वो क्या होना चाहिए वो हम सबको पता है, लेकिन क्या होगा उसके बारे में नहीं प्रेडिक्ट कर सकते। अगर ये केस Imran Khan से रिलेटेड होता या उनको सज़ा देने के या Busra Bibi को सज़ा देने के हवाले से होता तो मेरा नहीं ख्याल इतनी मोहलत मिलती जैसे उन्हें बाकी केसेस में नहीं मिली। हक दिफा ख़त्म हो गया, वो वकील ही बदल दिए, स्टेट डिफेंस काउंसिल आ गई, तो अगर वो होते तो शायद फ़ैसला कुछ और होता। बहरहाल अभी देखते हैं अदालत क्या डिसीजन करती है। एक ख़बर ये कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी में मज़ीद दो लोगों का इजाफ़ा हुआ। बैक टू बैक हो रहा है, पहले चौदह रुकनी बनी, फिर पाँच लोग और ऐड कर दिए, उन्नीस रुकनी हो गई, अब दो लोग उसमें और ऐड कर दिए गए हैं और ये दोनों बड़े हैवी वेट और स्टालवार्ट हैं एक तरह से। एक मोनिस इलाही जो इस सियासी कमेटी का हिस्सा बना दिए गए और फिर जुल्फ़ी बुखारी। तो बेसिकली दोनों हैं तो बड़े स्ट्रॉन्ग, लेकिन दोनों बाहर हैं, बैरून मुल्क हैं, बट अपने तई जितना हो सकता है वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो इन दोनों का इनपुट जो है वो PTI के लिए बड़ा अहम था, तो इन दोनों को भी शामिल कर लिया गया है बग़ैर किसी कंट्रोवर्सी के। अपना सॉलिड इनपुट अगर ये दे सकते हैं तो why not, तो इसलिए इन दोनों को शामिल कर दिया गया। फिर आज की जो मेन हाईलाइट थी टीवी चैनल्स पर सियासी एतबार से, वो चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट का इंतखाब था, जिसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी कोशिश थी कि ये इंतखाब ना हो सके और वो चाहते थे कि चूँकि खैबर पख्तूनख्वा से अरकान नहीं आए सेनेट में तो कोरम पूरा नहीं है, सेनेट पूरा नहीं है, तो इसका इजलास ना मुनक़िद कराया जाए या इंतखाब ना कराया जाए। अदालत भी गए, अदालत ने फ़ैसला भी महफूज किया गुज़िश्ता रोज़, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं है। वो फ़ैसला अभी भी महफूज है, अपनी जगह पे महफूज है, लेकिन इंतखाब हो गया, चेयरमैन सेनेट बन गए, डिप्टी चेयरमैन सेनेट बन गए और as per plan, as per जो एक मनसूबाबंदी चलती आ रही है कि चेयरमैन सेनेट इस जमात का होगा, डिप्टी चेयरमैन इस जमात का होगा, तो एग्जैक्टली वैसे ही पीपल्स पार्टी को चेयरमैन सेनेट मिल गया, मुस्लिम लीग नून को डिप्टी चेयरमैन सेनेट मिल गया। तो ये सारे हंस खेल के मिल मिला के इंजॉय कर रहे हैं अच्छे बच्चों की तरह। तो आप भी अच्छे बच्चों की तरह इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरा दूसरा चैनल अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया तो उसको भी सब्सक्राइब कर लें। सर्च बार पे Abdul Qadir लाइफ लिखिएगा, at the rate Abdul Qadir life, तो आपके सामने आ जाएगा Abdul Qadir Vlogs का चैनल। मेरा दूसरा व्लॉग का चैनल है जिसके ऊपर ज़रा पर्सनल लाइफ और नॉन पॉलिटिकल चीज़ों के ऊपर हम बात कर रहे हैं। तो आपके फीडबैक का बहुत शुक्रिया। और चंद ही घंटों में या एक दो दिनों में ही पाँच हज़ार से ज़ायद सब्सक्राइबर्स हो गए। मुझे याद है जब मैंने ये चैनल शुरू किया था तो इसके ऊपर पाँच हज़ार सब्सक्राइबर्स लाना वाज़ अ ड्रीम, और अब आप लोग इतना प्यार और इतना सपोर्ट दे रहे हैं तो उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से शुक्रिया। अपना बहुत सा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।